हेलो, इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि जब हम WAMP server को अपने पीसी में इंस्टॉल करते हैं, करने के बाद जब हम योर प्रोजेक्ट में फोल्डर को देखते हैं तो वहाँ पर हम उसको ओपन नहीं कर सकते। तो उस फोल्डर को ओपन करने के लिए हमें कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी, यही हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये डेस्कटॉप पे WAMP server है, इसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये WAMP server यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है। स्टार्ट होने के बाद ये टास्क बार में देखो ये रेड में आ जाएगा। रेड का मतलब ये होता है कि नॉट वर्किंग है। इसके बाद ये ऑरेंज में आएगा, इसके बाद ये ग्रीन हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे ग्रीन पे हो गया है, तो इसका मतलब ये है कि हम यहाँ पे अब काम कर सकते हैं। तो इसके बाद यहाँ पे WAMP server यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। ये देखो डब्ल्यू ग्रीन में आ गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऊपर आएगा localhost, यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे WAMP server यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे ये दिया गया है योर्स प्रोजेक्ट, यहाँ पे एक फोल्डर है फर्स्ट प्रोजेक्ट। तो ये देखो यहाँ पे ये ओपन नहीं हो रहा है, यहाँ पे लिंक नहीं बन रहा है। तो इसको ओपन करने के लिए हम कुछ सेटिंग करेंगे। सेटिंग के ज़रिए फिर जब हम इसको रन करेंगे तो ये रन हो जाएगा। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे बंद करेंगे। ये बंद किया, दिस पीसी यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सी ड्राइव इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम यहाँ पे WAMP 64 इस फोल्डर को यहाँ पे ओपन करेंगे। ये फोल्डर ओपन किया। ओपन करने के बाद हमारे पास ये फोल्डर आ जाएंगे। यहाँ पे हम डब्ल्यू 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 फोल्डर के ऊपर क्लिक करेंगे और इसको ओपन करेंगे। ये ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पे ये फोल्डर आ जाएंगे और ये नीचे फाइलें आ जाएंगी। तो हम यहाँ पे index dot P H P file इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। तो यहाँ पे इसके ऊपर राइट क्लिक किया। राइट क्लिक करने के बाद ओपन विद, तो ओपन विद हम यहाँ पे नोटपैड टेक्स्ट एडिटर यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये नोटपैड यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ये क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे index dot P H P notepad window यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे तीन टैब दिए गए हैं, फाइल, एडिट, व्यू। तो हम यहाँ पे एडिट टैब के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम नीचे यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे अलाइसिस कंटेंट्स। तो यहाँ पे हम इसको अलाइसिस कंटेंट्स, ये देखो यहाँ पे आ जाएगा। ये अलाइसिस कंटेंट्स लिखा है। इसके बाद यहाँ पे हमने जब ये सर्च डाउन किया तो ये यहाँ पे अलाइसिस कंटेंट्स ये आ जाएगा। ये देखो ये आ गया। इसके बाद फिर हम यहाँ पे सर्च डाउन यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ जाएगा अलाइसिस कंटेंट्स। तो ये जो यहाँ पे दिए गया है इसको हम सारे को कॉपी करेंगे।
तो ये देखो यहाँ से हमने इसको सेलेक्ट किया। ये सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम इसको कॉपी करेंगे, राइट क्लिक किया, इसके बाद कॉपी पे क्लिक किया। कॉपी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको बंद करेंगे। बंद करने के बाद फिर हम यहाँ पे एडिट टैब पे जाएंगे और यहाँ पे फाइंड करेंगे। अब फाइंड करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे हम प्रोजेक्ट कंटेंट्स। यहाँ पे प्रोजेक्ट कंटेंट्स लिखने के बाद यहाँ पे ये देखो प्रोजेक्ट कंटेंट्स यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे फिर सर्च डाउन यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे आ जाएगा। तो इस सभी को हम यहाँ पे डिलीट करेंगे। ये देखो सारा ये डिलीट किया, यहाँ पे डिलीट किया। डिलीट करने के बाद यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। जो पिछला हमने कॉपी किया था उसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे। ये पेस्ट हो गया। पेस्ट होने के बाद इसको हम यहाँ पे बंद करेंगे, फिर इसको बंद करेंगे। ये देखो सेव करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं, सेव यहाँ पे क्लिक किया। सेव करने के बाद हम यहाँ पे इसको बंद करेंगे, नोटपैड इसको बंद किया। बंद करने के बाद फिर यहाँ पे टास्क बार पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे WAMP server यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये लोकल होस्ट यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये लोकल होस्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद ये देखो इसके बाद जो है यहाँ पे योर प्रोजेक्ट, यहाँ पे ये जो फोल्डर बन के आ गया है और यहाँ पे फर्स्ट प्रोजेक्ट यहाँ पे अब ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे लिंक बन रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लोकल होस्ट लिखा हुआ है, यहाँ पे हम लिखेंगे ये फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे फर्स्ट प्रोजेक्ट। ये देखो यहाँ पे फर्स्ट प्रोजेक्ट लिखा है। इसके बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद फर्स्ट प्रोजेक्ट में हमने ए एस नाम की फाइल रखी हुई है। ये देखो A S dot P H P, यहाँ पे हमने हेलो लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हम इसको ओपन करेंगे, ए एस फाइल को ओपन करेंगे। ये देखो ओपन की, ओपन करने के बाद ये यहाँ पे ये हेलो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। तो इस सेटिंग के ज़रिए हम अपने WAMP प्रोजेक्ट में फोल्डर को ओपन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि WAMP फोल्डर को ओपन कैसे किया जाता है, इसके बारे में सीखा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।